मुख्य पाठ्यक्रम में आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। Prachin Nyay से आधार इस विषय के अंतर्गत आज हम कर्म सामान्य स्वरूप का विवेचन करेंगे। पूर्व पाठ्यक्रम में वैशेषिक के अभिमत सात पदार्थों के अंतर्गत हमने कर्म पदार्थ के निरूपण के पश्चात चतुर्थ जो पदार्थ है सामान्य पदार्थ है, नित्यत्वे सति अनेक संवेदत्व रूप अथवा नित्यम एकम अनेकानुगतम अथवा अनुवृत्ति प्रत्यय हेतु सामान्य है, ऐसा ही हमने प्रतिपादन किया है, जो कि शास्त्रकार का अभिमत है। वह सामान्य नित्यत्व सति अनेक संवेदत्व रूप है, उसमें नित्यत्व पद का प्रयोजन, अनेकत्व पद का प्रयोजन एवं समवेतत्व पद का प्रयोजन भी हमने उपादन किया। वह सामान्य दो प्रकार के होते हैं, परसामान्य एवं अपरसामान्य। परसामान्य जो है सत्ता है, वह अधिक देश वृत्ति है, वह सत्ता प्रत्यक्षादि प्रमाण से सिद्ध है। किंतु संप्रदाय विशेष में सामान्य तीन प्रकार के भी प्राप्त होते हैं, जिसमें परसामान्य, अपर सामान्य एवं परापर सामान्य के रूप में। द्रव्यत्व जाति में परत्व भी है, अपरत्व भी है, अतः परापर सामान्य के रूप में द्रव्यत्व जाति को ग्रहण किया जाता है, क्योंकि सत्तापेक्षया अपरत्व जो है द्रव्यत्व में बैठा है और पृथ्वीत्व अपेक्षया परत्व द्रव्य जाति में रहने के कारण द्रव्यत्व जाति परापर सामान्य के रूप में अभिहित होता है। वर्तमान प्रकरण में हम जाति बाधक को लेकर कुछ चर्चा उपस्थापित कर रहे हैं। वस्तुतः नित्यत्व सति अनेक समवेतत्व में ऐसा ही जाति का लक्षण किया गया है। वह जाति द्रव्य गुण कर्म त्रिकवृत्ति ऐसा ही प्रतिपादन किया गया है। किंतु हमें जो द्रव्य है, नौ द्रव्य, पृथ्वी, जल, तेज, वायु, आकाश, काल, दिग, आत्मा, मन है, उसमें आकाश, काल, दिशा ये जो है यह एक ही पदार्थ है, अर्थात एक ही द्रव्य है, इनके कोई भेद होते नहीं हैं, क्योंकि शब्दाश्रयत्वेन हम आकाश की प्रतीति करते हैं। वह नित्य है, विभू रूप है। काल भी अतीतादि व्यवहार का असाधारण कारण है एवं दिशा भी प्राच्यादि व्यवहार का असाधारण कारण है। तो आकाश में आकाशत्व जाति है या नहीं, यह प्रश्न उठता है, क्योंकि नित्यत्व सति अनेक समवेतत्वम यह जो लक्षण किया गया है वह लक्षण तो यहाँ प्रसक्त ही नहीं है। और नियम कहता है कि कि प्रसक्त का ही प्रतिषेध किया जाता है, जो प्रसक्त नहीं है उसका प्रतिषेध हम कैसे करेंगे? क्योंकि आपका प्रतिज्ञा है कि जाति जो है द्रव्य में रहता है, तो आकाश भी एक द्रव्य है, तो आकाश में भी आकाशत्व जाति रहना चाहिए। तो उस संदर्भ में आचार्यों का अभिमत है, विशेषतः उदयनाचार्य लिखते हैं कि आकाशत्व न जाति अपितु जाति बाधक। वस्तुतः उसमें छह प्रकार के जाति बाधक जो बताया गया, उसमें कुछ जाति के बाधक होते हैं, कुछ जातित्व के बाधक होते हैं। यहाँ पर यह प्रश्न उठता है कि जब लक्षण ही आपका नित्यत्व सती अनेक संवेतत्व यह लक्षण प्रसक्त ही नहीं है तो प्रतिषेध कैसे करेंगे? उसमें टीकाकारों का यह अभिमत है कि नित्यत्व सती अनेक संवेतत्व ये जो लक्षण है वो लक्षण गगन में नहीं जा रहा है, अव्याप्ति हो रही है। उस अव्याप्ति के परिहार करने के लिए हमें जातिबाधक कहना पड़ेगा। वस्तुतः प्रसक्त एवं प्रतिषेध इस अनुशासन के बल से प्राचीन नैयायिकों ने जो लक्षण बनाया निसामान्यत्वे सति विशेषान्यत्वे सति संवेदत्वम, यह लक्षण गगनत्व में प्रसक्त है, क्योंकि गगनत्व में और कोई जाति नहीं रहता है, अतः निस्सामान्य है। क्योंकि सामान्य में कोई सामान्य रूप जाति, जाति में जाति नहीं स्वीकार की जाती है, इसलिए गगनत्व यदि जाति है तो वो निस्सामान्य है और विशेष पदार्थ से भिन्न भी है, और गगनत्व गगन में समवाय संबंध से रहता है। ऐसा करके लक्षण की हम प्रसक्ति करेंगे, प्रसक्त के बाद हम उसका प्रतिषेध करेंगे, क्योंकि गगनत्व जो है वो गगन में स्वरूप संबंध से रहता है, यद्यपि समवाय संबंध से माना जाता है किंतु वह प्रसिद्ध नहीं है। तो प्रसिद्ध न होने के कारण उसमें गगनत्व समवाय संबंध से गगन में समवेत है ऐसा कहना संगत नहीं है, इसीलिए हमें जातिबाधक कहना ही पड़ेगा। वह जातिबाधक के संदर्भ में उदयनाचार्य अपने किरणावली ग्रंथ में लिखते हैं, व्यक्तेरभेद तुल्यत्वं संकर अथा अनवस्थिति रूपहानि असंबंध जातिबाधक संग्रह। अर्थात व्यक्तिरभेद, तुल्यत्व, संकर, अनवस्था, रूपहानि एवं असंबंध के भेद से छह प्रकार के जाति बाधक हैं, जिसमें कुछ जाति के बाधक, कुछ जातित्व के बाधक होते हैं। वर्तमान प्रथम जो जाति बाधक हैं व्यक्तिरभेद, उस व्यक्तिरभेद के संदर्भ में यह लक्षण हमें प्राप्त होता है स्वाश्रय व्यक्ति ऐक्यम, अर्थात गगन स्वपदेन गगनत्व ग्राह्य है, अर्थात स्वगगनत्वम गगनत्वाश्रय गगन एक ही पदार्थ है, अतः स्वाश्रय गगनत्वाश्रय गगन के एक होने के कारण गगन में रहने वाला गगनत्व जाति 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 नहीं है, अभी तो जाति बाधक है। इसीलिए व्यक्तेरभेदत्वात् गगनत्वम न जाति, यतो ही स्वाश्रय व्यक्त ऐक्यात गगनत्वम न जाति। गगन एक ही पदार्थ है, गगनत्व का आश्रय जो गगन है वो अनेक नहीं है, अतः नित्यत्व सति अनेक संवेतत्व जो मूल लक्षण है वो ग्रसित नहीं होगा, इसीलिए गगनत्व को हम जाति नहीं मानेंगे, अपितु जाति बाधक मानेंगे।
द्वितीय जो आता है तुल्यत्वम, तो तुल्यत्व जो है तुल्य व्यक्ति वृत्तित्वम अथवा अन्यूना अनतिरिक्त व्यक्तिकत्वम, इस प्रकार का भी हम तुल्यत्व का लक्षण करते हैं। जिस प्रकार घटत्व और कलशत्व में कलशत्व को हम जाति न मानकर जाति बाधक मानते हैं, अभी और घटत्व को हम जाति मानते हैं, क्योंकि दोनों तुल्य। जलाहरण योग्यत्व जो है वो घट में भी है और कलश में भी है, दोनों तुल्य हैं, क्योंकि देशांतर विशेष में कलश शब्द का प्रयोग है और घट शब्द का प्रयोग है। सार्वत्रिक घट शब्द का प्रयोग होता है, यज्ञादि के में जो व्यवहार होता है उसको हम कलश शब्द से व्यवहार करते हैं। दोनों में तुल्यता होने पर भी हम घटत्व को जाति मानते हैं, कलशत्व को जाति इसलिए नहीं मानते हैं क्योंकि वो तुल्यत्वात्। यहाँ पर यह प्रश्न उठता है कि घटत्व को जाति आप मानते हैं, कलशत्व को जाति नहीं मानते हैं, इसमें विनिगमना क्या है? कलशत्व को जाति मान लिया जाए, घटत्व को जाति बाधक मान लिया जाए। तब कहते हैं नहीं, ऐसा नहीं कह सकते, इसीलिए क्योंकि घटत्व कलशत्व में, घटत्व में जो शरीर की जो संख्या है वो लघु है और कलशत्व में जो कलशत्व इस प्रकार वर्णगत जो शरीर है वो शरीर गुरुभूत है, इसलिए गुरु धर्म को हम अवच्छेदक न मानकर लघु धर्म को ही हम अवच्छेदक जाति के रूप में स्वीकार करते हैं। तृतीय जो आता है संकर आता है, वो संकर जातिवाद का लक्षण बताते हैं। परस्पर अत्यंताभाव समानाधिकरण धर्म यो एकत्र समावेश संकर। यहाँ पर भूतत्व और मूर्तत्व में भूतत्व को जातिवाधक माना गया। भूतत्व क्या चीज है? बहिरिंद्रिय ग्राह्यत्व इसलिए विशेष गुणवत्वम, अर्थात बाह्य इंद्रिय से ग्राह्य हो और विशेष गुण वाले हो। विशेष गुण वाले जो होते हैं पृथ्वी, जल, तेज, वायु, आकाश और आत्मा, ये छह विशेष गुण वाले होते हैं। किंतु उसमें अंतर इंद्रिय से ग्राह्य आत्मा है और बाह्य इंद्रिय से ग्राह्य और जो अवशिष्ट पांच हैं पृथ्वी आदि, इन्हीं का ही ग्रहण होता है। इसलिए भूत पदार्थ से पृथ्वी, जल, तेज, वायु और आकाश के रूप में गृहीत होते हैं। इसीलिए आगे चल के लक्षण लिखा गया आत्मभिन्नत्व सति विशेष गुणवत्वम भूतत्वम। मूर्तत्व जो है क्रियावत्व जो है मूर्तत्व है। मूर्त द्रव्य जो है पृथ्वी, जल, तेज, वायु, मन, अर्थात इन्हीं पांचों में क्रिया है, इसीलिए इनमें मूर्तत्व के रूप में हम स्वीकार करते हैं। तो भूतत्व जो है पांच द्रव्य पृथ्वी, जल, तेज, वायु, आकाश। मूर्त द्रव्य है पृथ्वी, जल, तेज, वायु, मन। परस्पर का जो अत्यंत अभाव, भूतत्व का अत्यंत अभाव जो है मन में है और मूर्तत्व का अत्यंत अभाव जो है आकाश में है, होते हुए भी भूतत्व मूर्तत्व उभय धर्म जो है पृथ्वी आदि चतुष्टय में विद्यमान है। अतः भूतत्व को हम जाति न मानकर जाति बाधक मानते हैं। इसीलिए उन्होंने जो लक्षण लिखा है परस्पर में अत्यंताभाव होते हुए भी यदि दोनों धर्म एकत्र समाविष्ट हो जाए तो ऐसे जो भूतत्व जाति है उसको हम जाति बाधक मानते हैं। उसके बाद भूतत्व का जो स्वरूप है हमने उसका विचार किया है। क्रियावत्व जो है मूर्तत्व है। असंबंध जो जाति बाधक है उसके संदर्भ में वो लिखते हैं, अर्थात चतुर्थ जो है अनवस्था है, उस अनवस्था के लिए लिखते हैं अप्रामाणिक कल्पना समाप्ति भाव। अनवस्था घट में घटत्व जाति स्वीकार की जाती है, घटत्व में घटत्व जाति स्वीकार इसलिए नहीं की जा सकती है क्योंकि ऐसा यदि करेंगे तो घटत्व में भी फिर जाति की कल्पना आएगी, इसलिए अनवस्था के चलते हम घटत्व तक जाति तो मानते हैं, घटत्व में घटत्व जाति नहीं मानते हैं, अनवस्था की आपत्ति आएगी, इसीलिए घटत्व न जाति अपितु बाधक है। उसके बाद रूपहानि, रूपस्य विशेषस्य स्वरूपस्य हानि रूपहानि के रूप में स्वीकार किया जाता है। विशेष पदार्थ जो है अंत्य नित्य द्रव्यवृत्ति विशेष है, वह स्वतः व्यावर्तक है। जो स्वयं व्यावर्तक है उसमें फिर जाति भी क्या करता है, व्यावर्तन करता है। यदि विशेष में विशेषत्व जाति स्वीकार करेंगे तो उसका स्वरूप का ही हानि हो जाएगा, क्योंकि वो स्वतः व्यावर्तक है, इसलिए विशेष में विशेषत्व जाति स्वीकार नहीं की जाती है। अब अपितु विशेष में विशेषत्व जाति बाधक है। अंत जो है जाति बाधक है, अंतिम जाति बाधक के रूप में हम असंबंध को स्वीकार करते हैं। उसमें प्रतियोगिता अनुयोगिता अन्यतर संबंधे न समवाया भाव जो होते हैं वो असंबंध रूप जाति बाधक होते हैं। अर्थात समवाय संबंध का अनुयोगी द्रव्य गुण कर्म है, क्योंकि सत्ता द्रव्य गुण कर्म तीनों में समवाय संबंध से रहता है, इसीलिए हम उसका अनुयोगित्व जो है तीन को मानते हैं। और प्रतियोगी जो है द्रव्य गुण कर्म सामान्य विशेष, यहाँ तक जो है पांच जो है प्रतियोगी होते हैं। तो समवाय संबंध का अनुयोगी तीन द्रव्य गुण कर्म, समवाय संबंध का प्रतियोगी द्रव्य गुण कर्म सामान्य विशेष पांच है। किंतु समवाय संबंध से समवाय का अनुयोगी समवाय होता ही नहीं, ना तो प्रतियोगी होता है। अभाव भी न तो समवाय संबंध का अनुयोगी है न तो प्रतियोगी है। अतः समवाय में समवायत्व और अभाव में अभावत्व जाति हम स्वीकार नहीं करते हैं। इसी प्रकार हमने व्यक्तेरभेदस्तुल्यत्वं संकरो अथा अनवस्थिति रूपहानि असंबंध जाति बाधक संग्रह, इस प्रकार छह जो जाति बाधक हमने प्रतिज्ञा किया था, उसमें पहला जो जाति बाधक व्यक्तिरभेद स्वास्थ्य व्यक्ति ऐक्यम, द्वितीय जाति बाधक तुल्यत्वम तुल्य व्यक्ति वृत्तित्वम, तृतीय जाति बाधक संकर परस्परात्यंताभाव समानाधिकरण धर्म यो एकत्र समावेशः, चतुर्थ जाति बाधक जो है अनवस्था अप्रमाणिक कल्पना समाप्ति भाव, पंचम जाति बाधक रूपहानि विशेष रूपस्य स्वरूपस्य विशेषस्य हानि रूपहानि, एवं अंतिम जो जातिबाधक असंबंध प्रतियोगिता अनुयोगिता अन्यत्र संबंधेन समवायाभाव। इस प्रकार छह प्रकार जो जातिबाधक हैं उनके सामान्य लक्षण एवं उदाहरण के साथ प्रस्तुत करते हुए अपने वाणी को यहाँ विराम देते हैं। धन्यवाद। नमो नमः।